बुखे दश्रत का सुमंद्र से आगर दश्रत अपने सुध भुद्ध खो चुके थे दुख से उनका हाल बेहाल था मुर्छा तूटने पर राजा जागे और उन्होंने सुमंद्र को अपने पास बुला कर कहा थे सखा तुम रथ लेकर श्री राम के पास जाओ दोनों कुमारों तथा सुकुमारी जानकी को रथ में चड़ा कर वन ले जाओ उन्हें वन की भयावता का बता नहीं है यदि दोनों भाई ना माने तो हाथ जोर कर विंती कर जनब कुमारी सीता को लोटा लाना वन में बहुत दुख होंगे सीता कभी पिता के घर कभी ससुराज जहां इच्छा होगी वही रह लेगी यदि सीता लोट आई तो मेरे प्राणों को सहारा हो जाएगा अन्यथा मेरी मरण निश्चित है मुझे राम लक्षमन सीता को ला कर दिखाओ ऐसा कहकर राजा पुना मुर्चित होकर गिर पड़े राजा की आग्या पाकर सुमंद्र तुरंत रत लेकर गए नगर के बाहर सीता सहित उनको दोनों भाई मिले उन्हें रत पर बठाकर दुखी नगरवासी को पीछे छोड रत चल पड़ा